हर बार की तरह महीने के अंत में अग्रवाल जी ने अपने स्टाफ राजू को बुलाया। अग्रवाल जी ने राजू को सैलरी दी और अपना अटेंडेंस रजिस्टर दिखाते हुए कहा, इस महीने तुमने दो छुट्टी ली थी और पिछले हफ़्ते दो हज़ार रुपए लिए थे। लेकिन राजू ने कहा, साहब, छुट्टी तो पिछले महीने ली थी और पिछले हफ़्ते पंद्रह सौ रुपए लिए थे। अग्रवाल जी ने अपना रजिस्टर देखा और बोला, लेकिन पिछले महीने तो तुमने पूरी सैलरी ली थी। राजू ने जवाब दिया, पिछले महीने ओवरटाइम भी किया था। अग्रवाल जी ने फिर से अपना रजिस्टर देखा और बोले, ओवरटाइम के पैसे तो अलग से दिए थे तुम्हें, इस महीने तो बस दो छुट्टी और दो हज़ार रुपए लिखे हैं रजिस्टर में। राजू अब भी नहीं माना और अड़ा रहा। अग्रवाल जी भी अपने रजिस्टर की एंट्री पे अड़े रहे। हर बार की तरह इस बार भी सैलरी को लेकर अग्रवाल जी और उनके स्टाफ के बीच झिकझिक हुई। जब तक अग्रवाल जी PagarBook पे स्टाफ की अटेंडेंस और ओवरटाइम का हिसाब नहीं करते, तब तक ऐसी ही झिकझिक होती रहेगी। आप भी PagarBook अपनाइए और हर महीने की झिकझिक से बचिए। हर बार अटेंडेंस और पेमेंट की एंट्री पर PagarBook आपके स्टाफ को कंफर्मेशन SMS भेजेगा। इससे आप भी खुश रहेंगे और आपका स्टाफ भी।